Hello everyone, welcome to my channel eggless bites में आपका स्वागत है। गाइस, पहले मैंने अपने चैनल का नाम Deepika veg kitchen masala vlog रखा था, बट अब मैंने इसे चेंज करके eggless bites रख दिया है। तो प्लीज़ आप इस चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें। आज हम बना रहे हैं gajar ka halwa, जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी एंड बहुत ज़्यादा टेस्टी है। चलिए तो बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है तीन किलो gajar, जिसे अच्छे से वॉश करके उसे पील करके ग्रेट कर दिया था। पहले मैंने सोचा नहीं था कि मैं इसकी वीडियो बनाऊंगी, बाद में मेरे को लगा नहीं यार, मेरे को gajar ka halwa जो है मैं बाहर बनाऊंगी। ये मैं देखिए मैंने बाहर बनाया, किचन में नहीं बनाया, बाहर बनाया था। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसकी वीडियो अपलोड कर दूँ। चलिए तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये ग्रेड और पील भैया ने ना करके रख दिया था। यहाँ पे मैंने लिया है तीन बड़े चम्मच से मैंने घी लिया है और गैस ऑन कर दिया है। बाहर बनाने के ना मज़ा ही कुछ और है, बहुत मज़ा आ रहा था बाहर बनाने में। ये देखिए तीन किलो जो gajar है उसे ग्रेट करके रेडी कर दिया था। जो ये चम्मच है ना बड़ी, इसी से मैंने तीन चम्मच घी लिया है। ये देखिए अब हम इसको जो ये gajar है ना इसे सारा घी में ऐड कर देंगे। सारा gajar घी में ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे चलाएंगे। अब जब तक gajar का इसमें अभी जो जूस निकलेगा, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा gajar का, और जब इसका जूस बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा फिर हम इसमें और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये देखिए इसी तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे पहले। दस मिनट के बाद हम गैस की जो फ्लेम है उसे लो कर देंगे, बिल्कुल कम रखेंगे और इसी तरह इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसे पकाएंगे। ये देखिए जैसे जैसे हम इसको मिक्स करेंगे ना वैसे वैसे ही जो gajar का कलर है वो भी चेंज हो जाएगा और इसे अच्छे से जूस भी निकल जाएगा। फिर हम तब तक इसे पकाएंगे जब तक वो जूस अच्छे से ही इसी में एब्जॉर्ब ना हो जाए। फिर जब जो जूस है वो सारा इसमें सूख जाएगा ना, फिर हम इसमें और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये देखिए हम इसे इसी तरह मिक्स करते रहेंगे, इसका जो कलर है वो भी बहुत ज़्यादा चेंज होता जाएगा। सर्दियों के मौसम में gajar ka halwa खाने का मज़ा ही कुछ और है, वाह! वो भी बाहर बनाने में, बाहर जो मज़ा आ रहा ना बनाने में, बहुत इतनी ज़्यादा ठंड है और साथ ही मैं गैस के पास अपने हाथ भी गर्म कर रही थी और साथ ही से मिक्स भी कर रही थी। देखिए इसका कलर कितना चेंज हो गया। और देखिए गैस की फ्लेम की अभी लो, और इसे लो फ्लेम में रख के खुद बच्चों को देखने के लिए जाती हूँ वो दोनों क्या कर रहे हैं। वो मम्मी के साथ बैठे हैं और देखती हूँ तब तक वो दोनों क्या कर रहे हैं। चलिए तो आपको भी मिलवाते हैं धृतवन एंड धानिया से।
टुकड़ा दिन में हमारा टुकड़ा
चाओ मैं तो सोते
थे हम चाय पीते थे भैया बड़े होके तब हम मिलते थे आपस में। अब हम दोस्त बन गए। जब हम नहीं बनते थे तब हम लड़ाई करते थे। आज हम दोस्त बन गए तो अब हम अलग ले नहीं रहेंगे।
अब कितनी लोग आइए गाइस आइए गाइस।
तो अब हम पढ़ेंगे मातलम।
गाइस
मातलम के लिए हम हमारे को अपनी नोटबुक पढ़ते थे, खेलते थे, क्या करते थे,
मेरी भी ना मिलियो मेरी भी
क्या बोले ना, और भी बहुत यहाँ पे हो।
देखिएगा जाके बनाई थी एक बेटा लिखा है एक मैंने और बुक मेरी मम्मा ने मेरे साथ बनाई है।
हम थे छोटे, हमारे दिल में था टुकड़ा जो हमें हमारी मम्मा ने दिया नहीं, और हम पढ़ने की आदत करने लगे और हम सब मिलके सब मिलके बारिश की टुकड़ी करने
उसने भी मम्मा ने बनाई है, बुक भी मम्मा ने बनाई और ये सारी बनाई है। हम हम
ये दोनों कोई भी नोटबुक उठा के ना, नोटबुक
लगे। उस टाइम मेरी मम्मा ने मुझे
आई है
को पकड़ के दोनों पता नहीं क्या पढ़ रहे हैं, ना इनको पता ना मेरे को पता ये क्या पढ़ रहे हैं।
दे, देखा नहीं और मैंने चुपचाप से पढ़ना शुरू
और मेरी मम्मा
चलिए तो देखते तब तक
करा।
भी नहीं हुआ।
हम हमारा जो gajar ka halwa है वो अभी तक
दिखाओ।
दिखाओ अब।
कितना बना है। ये देखिए इसका जो रस है वो अच्छे से सूख गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क। मिल्क मैं इसमें ऐड करूँगी थ्री लीटर। थ्री, ये जो थ्री के जी gajar है ना, इसमें मैं थ्री लीटर के करीब मैं इसमें मिल्क ऐड करूँगी। और अगर आपके पास मावा है तो आप दूध इसमें कम भी ऐड कर सकते हो। मेरे पास मलाई भी नहीं थी, मैं मलाई इसमें ज़रूर ऐड करती हूँ। जैसे दूध से, बॉयल दूध से मलाई जो निकाल के रखी होती है ना, मैं वो उसको ऐड कर देती हूँ। एक दो दिन स्टोर कर देती हूँ, फिर उस जब हलवा बनाना हो उसमें ऐड कर देती हूँ। वो मैं कभी और दिन आपको वो वाली रेसिपी बताऊँगी। अभी मैंने इसमें जो अभी दो लीटर दूध मैंने इसमें ऐड कर दिया है और फिर मुझे लगा अभी ये कम है, अभी मैं इसमें और ऐड करूँगी, वन लीटर और ऐड करूँगी। ये देखिए, ये वन लीटर और ऐड कर दिया है। तीन किलो gajar में तीन लीटर दूध ऐड किया है। अगर आपके पास मावा है तो आप कम भी कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हाई टू मीडियम फ्लेम हम इसे चलाते रहेंगे। अगर हम इसे हाई, बीच बीच में हाई करेंगे फ्लेम को और बीच बीच में मीडियम रखेंगे। फिर अगर आपको लगा कि बाद में जैसे नीचे चिपक रहा है तो इसे कम कर दें। अब मैं इसमें दाख ऐड करूँगी। जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स ऐड करना हो ना तो आप अपने हिसाब से देख लें जो भी आपको ऐड करने हैं ड्राई फ्रूट्स। मैंने इसमें थोड़ी सी दाख ऐड की है और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी इलायची।
इलायची का जो फ्लेवर है ना, वो गजरेले में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना, अगर आपको अच्छा लगता है तो ऐड करना, नहीं अच्छा लगता तो आप स्किप कर सकते हो। बट गजरेले में इलायची होना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है मेरे लिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो अब हम इसे हाई टू मीडियम फ्लेम अच्छे से मिक्स करते हुए जो है इसे पकाएँगे ताकि दूध के बीच अच्छे से मिक्स होके गाजर बहुत अच्छे से पक जाए। पच्चीस मिनट में हलवा हमारा जो है बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मैं साथ ही ड्राई फ्रूट्स को कट करूँगी। पहले मैं इसे ना ड्राई फ्रूट्स जो कटर होता है, ग्रेटर होता है ना, उसमें मैं ग्रेट कर रही थी, पर मेरे से हो नहीं रहा था अच्छे से। फिर मैंने इसे नाइफ़ से कट किया काजू और बादाम को मैंने अच्छे से कट कर दिया था और साथ ही मैं इसे कट कर रही हूँ। थोड़े से जो इसमें ग्रेड हुए थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। ये देखिए, ये यहाँ का व्यू था अभी। थोड़ी थोड़ी धूप भी लग रही थी क्योंकि त्रितवन धान्य तो धूप में बैठे हुए थे और बीच बीच में थोड़ी थोड़ी धूप लग रही थी, फिर ज़्यादा तो क्लाउडली था। ये देखिए, मैंने इसमें जो ड्राई फ्रूट्स ना वो कट करके ऐड भी कर दिए थे। एक कटोरी के करीब मैंने काजू और बादाम इसमें कट करके ऐड कर दिए थे। वो थोड़े मैंने मोटे मोटे कट किए थे, वो वीडियो भी मैं बनाना स्किप कर गई। ये देखिए, अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जो हमारा हलवा है ना वो 25 मिनट में बहुत ज़्यादा जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी। मैं इसमें ऐड करूँगी शुगर। शुगर हम अकॉर्डिंग टू टेस्ट ही ऐड करेंगे। अगर आप लोग ज़्यादा चीनी खाते हो, ज़्यादा स्वीट चाहिए तो ज़्यादा ऐड करें, अगर आपको कम तो आप कम ऐड करें। अब देखिए, मैंने इसमें डेढ़ कटोरी के हिसाब से जो है इसमें मैंने शुगर ऐड कर दी और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपके पास मलाई है ना तो आप मलाई भी ऐड कर सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी जो है हलवा बनकर तैयार होगा। या ऐसे बिना मलाई के भी अच्छा होगा, बट अगर है तो ज़रूर ऐड करें। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पाउडर दूध। पाउडर दूध से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो शुगर ना थोड़ा कम ऐड करें क्योंकि हमने पाउडर दूध भी ऐड करना है। पाउडर दूध वैसे भी तो मीठा ही होता है, फिर और ज़्यादा तेज़ मीठा हो जाएगा, फिर ज़्यादा तेज़ मीठा होगा ना तो फिर खाने का मन भी नहीं करता। अब देखिए, अब हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर दूध, जो टेन टेन रुपीज़ के जो पैकेट आते हैं वो मैं इसमें ऐड करूँगी दो पैकेट। दो पैकेट मैं इसमें ऐड करूँगी टेन टेन रुपीज़ वाले। और अच्छे से मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक जो ये दूध है इसमें अच्छे से सूख ना जाए। और अभी पता क्या हुआ, मैं इसको अच्छे स्लो फ्लेम में दूध को ऐड करके रखा और ख़ुद मैं चलेगी बच्चों के पास। मैं धृतवन धानिया के साथ चलेगी और मैंने गैस की फ्लेम कम करके रखी है। मैंने भैया को और मम्मी को बोला था तब तक आप ये देख लेना, मैं बच्चों के साथ हूँ। वो दोनों ना इसको अंदर ले गए, वो दोनों ना हलवे को अंदर ले गए और अंदर लाइट भी थी नहीं, तो वो वीडियो भी मेरी स्किप हो गई। <laughs> मैं धृतवन धानिया के साथ बिज़ी हो गई और वीडियो वहाँ से स्किप हो गई। तो अब मैं सीधा आपको सर्व करके दिखाऊंगी। बस अब अब हम इसे तब तक ही पकाएंगे जब तक जो है ये दूध इसका सारा इसका सूख ना जाए। बस फिर हमारा जो हलवा है एकदम रेडी हो गया। बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार हुआ है ना।
और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ये भी ज़रूर बताएँ। देखिए अब हम इसे, अभी तो हम जो गैस की फ्लेम है ना वो अभी लो कर देंगे, क्योंकि अब तो हम लो फ्लेम में इसे चलाते हुए पकाएंगे, तभी जो दूध है ना हमारा जल्दी से पककर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा और हमारा जो हलवा है बनकर तैयार हो जाएगा। ठंड के मौसम में ना हलवे खाने की बात ही कुछ और है, गाजर के हलवे खाने की तो बात ही कुछ और है। देखिए अब हमारा जो हलवा है ना वो बनकर तैयार हो जाएगा जब ये दूध इसमें सारा सूख जाएगा। और इसे मम्मी और भैया ले जाते हैं किचन में, लाइट होती नहीं तो मैंने देखिए बाद में थोड़ी सी इसकी क्लिप बनाई है और अब हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। जब भी आप अपने घर पे इस रेसिपी को बनाओगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपका हलवा कैसे बनकर तैयार हुआ। चलिए तो आइए करते हैं enjoy. Thank you for watching. और सर्दी के मौसम में तो आजकल आप इसे ना बनाकर एक हफ्ते तक भी रखोगे ना बिना फ्रिज के, बिना फ्रिज के भी बहुत ही अच्छा चलेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। दूसरे दिन तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है।